Hello everyone, welcome back to my channel. जैसे कि मैं अपने इस चैनल पर आपके साथ स्किन केयर और hair care से रिलेटेड जो वीडियोस हैं वो शेयर करती हूँ, उसी तरह से आज मैं आपके साथ hair care से रिलेटेड बहुत ही अमेजिंग वीडियो लेकर के आई हूँ। और मैं आपको हमेशा एक जेन्युइन रेमेडी बताती हूँ जिसका कोई रियली इफेक्ट होता है। उसी तरह से आज भी मैं आपके साथ जेन्युइन रेमेडी जो है वही शेयर करने जा रही हूँ। देखिए, हेयर हमारे जो होते हैं वो बहुत ही मतलब प्रोटीन कंटेंट से बने हुए होते हैं और रेगुलर अगर हम उन हेयर को सल्फेट बेस्ड शैम्पू से वॉश करते आ रहे हैं तो एक टाइम ऐसा आता है हमारे हेयर ड्राई और डैमेज हो जाते हैं। अब मैं ये नहीं कहती कि आप शैम्पू को यूज़ करना बंद कर दीजिए। एक्चुअली शैम्पू क्लींजर का काम करता है और शैम्पू में जो कंटेंट होता है सल्फेट, उसी से ही हमारे हेयर जो हैं वो क्लीन भी हो पाते हैं। क्योंकि अगर हमने हेयर ऑयलिंग करी है तो वो होम बेस्ड जो हम शैम्पूज़ बनाते हैं जिनमें झाग ज़्यादा नहीं होती तो उससे क्लीन भी नहीं होता। बट फिर हमें क्या करना चाहिए, तो हमें अपने रेगुलर शैम्पू में ही कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट मिक्स कर लेने चाहिए जो कि हमें प्रोटीन भी प्रोवाइड कर दें, हेयर को डैमेज भी ना होने दें और हेयर सॉफ्ट और स्मूथ भी हो जाए। बस इसी तरीके की रेमेडी जो है वो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि जब भी आप रेगुलरली अपना शैम्पू यूज़ कीजिए तो उसके साथ आपको क्या मिक्स करके लगाना है जिसके जिससे कि आपके हेयर वॉश करने के बाद ऐसा रिजल्ट देंगे कि आपके हेयर स्ट्रेट, स्मूथ और सॉफ्ट लगेंगे, बहुत ही अच्छे और मैनेजेबल हो जाएंगे। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, बट उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले और अमेजिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर नए व्यूअर हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके करे बिना बिल्कुल मत जाना, क्योंकि आपको बिल्कुल जेन्युइन रेमेडी मिलेगी इस चैनल पर। तो चलते हैं अब अपने वीडियो की तरफ। सबसे पहले आपको लेना है एलोवेरा जेल। देखिए, प्लांट बेस्ड ही एलोवेरा जेल लीजिएगा, मार्केट बेस्ड नहीं लीजिए। अगर नहीं अवेलेबल तो एक बार को आप ऐसा कर सकते हो कि मार्केट बेस्ड कोई अच्छे ब्रांड का लो, लेकिन मैं यहाँ यही रिकमेंड करूँगी कि आप प्लांट बेस्ड एलोवेरा जेल ही लीजिए। अब एलोवेरा के दो लीव आपको ले लेने हैं, अच्छे से क्लीन कर लेना है। किसी भी ग्लास में कुछ टाइम पीरियड के लिए उन्हें स्ट्रेट खड़ा करके रख देना है ताकि उस लीव के अंदर का जो येलो पॉइजनस पार्ट है वो निकल पाए। उसके बाद फिर आपने इन्हीं लीव्स को वॉश करके साइड से कट करके इनका जेल निकाल लेना है। जेल आप स्पून की हेल्प से निकाल सकते हो या किसी तेज़ धार वाले इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से भी निकाल सकते हो। जेल अच्छे से निकल जाएगा और आपने एक बाउल में इस जेल को ले लेना है। टू लीव्स का जेल बहुत सफिशिएंट है अगर बड़े लीव्स हैं तो। और जो सेकंड इंग्रेडिएंट है वो हमारा है कोकोनट मिल्क। देखिए, अच्छे ब्रांड का आपको मार्केट में अवेलेबल ज़रूर हो जाएगा, तो कोकोनट मिल्क आपको यहाँ पे लेना है। जैसे मैंने आपको बताया कि एक टाइम के लिए आप दो लीव्स का जो एलोवेरा जेल लोगे तो आपने कोकोनट मिल्क के सिक्स स्पून लेने ही लेने हैं, सिक्स और सेवन स्पून, ठीक है। बिल्कुल सिक्स और सेवन स्पून आपने उसी एलोवेरा जेल में ऐड कर देने हैं। और कोकोनट मिल्क अगर आप मार्केट बेस्ड नहीं लेना चाहते तो घर पे भी कोकोनट मिल्क को निकाला जा सकता है। कच्चे नारियल को लेकर के उसको मिक्सी में ब्लेंड करके अच्छे से उसको स्क्वीज़ करके उसका मिल्क जो है वो बनाया जा सकता है। बट बहुत लंबा प्रोसीजर हो जाता है ये, तो मार्केट में अच्छे से किसी ब्रांड का भी आप ले सकते हो, क्योंकि मैं ऐसा ही करती हूँ। और जो थर्ड इंग्रेडिएंट है हमारा वो है extra virgin olive oil. Olive oil भी आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो, जो भी आप यूज़ करते हो। वन स्पून आपने ऑलिव ऑयल का ऐड करना है उसी मिक्सचर के अंदर, और वन स्पून ही आपने कोकोनट ऑयल का भी ऐड करना है। फिर आपने क्या करना है, अच्छे से इन चारों इंग्रेडिएंट को मिक्स कर लेना है। मिक्स ये अच्छे से, क्योंकि एलोवेरा जेल को थोड़ा सा ब्लेंड करने की नीड होती है, तो आप मिक्सी जार में इस सारे इंग्रेडिएंट्स को जब आपने डाल लिया तो आप अच्छे से उनको ब्लेंड कर लीजिए, ठीक है। एक बहुत अच्छा सा फाइन सा लिक्विड, जैसे हमारे पास कंडीशनर की ट्यूब होती है, ऐसा लिक्विड आपको मिलेगा। अब आपने क्या करना है, इस लिक्विड के अंदर एटलीस्ट सिक्स स्पून आपने अपने रेगुलर किसी भी शैम्पू का ऐड कर लेना है, ठीक है। तो सिक्स स्पून आपने वो भी ऐड कर लेना है। अब आप ये मत सोचिएगा कि, कि मैं ये वन टाइम वॉश करने के लिए रेसिपी बता रही हूँ, नहीं, एक्चुअली ये दो या तीन टाइम ये शैम्पू आपका यूज़ हो जाएगा। तो आपने क्या करना है, किसी खाली बॉटल में इस पूरे, मतलब जब आपने ये शैम्पू मिक्स कर लिया, ब्रांड को किसी खाली शैम्पू की या किसी भी तरह की कोई भी बॉटल आपके पास पड़ी है उसमें मिक्स करके रख लेना है, ठीक है। तो अभी आपका एक तरह से होम बेस्ड शैम्पू जो है वो रेडी है। मार्केट बेस्ड शैम्पू में आपने तीन या चार इंग्रेडिएंट जो आपने ऐड करे हैं वो इतने ज़्यादा इफेक्टिव हैं कि वो आपको फर्स्ट टाइम में बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाले हैं। अब अब क्या कीजिए, जब भी आपने हेयर वॉश करना है तो वीक में यू ये टू और थ्री टाइम आपका यूज़ हो जाएगा, तो आप इस शैम्पू से अपना हेयर वॉश कीजिए। लेकिन इस शैम्पू को अच्छे से लगा के अपने हेयर को अच्छे से मसाज करते हुए वेट हेयर पे लगाइएगा और फिर उसके बाद आपने हेयर जो है पाँच मिनट बाद वॉश कर देने हैं। देखिए इसका रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग मिलेगा आपको। एक्चुअली ऑलवेज हम क्या करते हैं, बहुत सारी हेयर ऑयलिंग करते हैं, स्कैल्प पे हेयर ऑयलिंग ऑयलिंग की ज़्यादा नीड होती है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने हेयर लेंथ पे भी बहुत सारा ऑयल लगा लेते हैं, फिर उस ऑयल को निकालने के लिए बहुत सारा सल्फेट बेस्ड शैम्पू यूज़ करके उसको निकालने की कोशिश करते हैं। वही एक मेन रीज़न होता है जिसकी वजह से आपके जो हेयर है वो ड्राई और डैमेज हो जाते हैं, स्प्लिट एंड्स अराइज हो जाते हैं। बट अगर आपने ऑयलिंग कर रखी है, इस शैम्पू को आप यूज़ कर रहे हो, तो अब अब मैंने जो ये ब्लेंड आपको बताया है उसमें ऑयल भी मिक्स है, तो जब आप इससे शैम्पू यूज़ करोगे तो हेयर लेंथ पे भी जो ऑयलिंग की नीड है वो भी मिल जाएगी, दूसरा वॉश भी हो जाएंगे हेयर और स्मूथ और सॉफ्ट भी हो जाएंगे। इसको आप यूज़ कीजिए। यूज़ करने के बाद, इस शैम्पू को यूज़ करने के बाद जो आपका रिज़ल्ट आया मुझे कमेंट बॉक्स में इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये कैसा रिज़ल्ट प्रोवाइड कर रहा है। तो यूज़ करके देखिए और इसका बेनिफिट भी लीजिए, वाकई बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको। और अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत जाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.